खबर देवरिया से जहां आंधी के साथ बारिश हुई आंधी तेज होने के करण जिले के कई हिस्सों में पेडों के गिरने से सडकों में आवागमन बंद रहा हाला कि लॉक्डाउन के करण वाहनों का आवागमन बंध है जिससे लोगों को जादा समस्या का सामना नहीं करना पड़ा लेकिन बिजली की समस्या से लोगों को दो चार होना पड़ा जगे जगे गिरे पेड़ों को आसपास के लोगों ने काट कर सड़क से किनारी किया जिससे सड़क परावा गमन बहाल हुआ